Hello friend, welcome back to my channel Ajay Anjali vlog. तो जैसा कि आप लोग थंबनेल देख के समझ गए होंगे कि आज मैं कौन से डिश की बात करने जा रही हूँ। जी हाँ, मैं आज मूंग के हलवे की बात करने जा रही हूँ। मैं आज मूंग का हलवा बनाने जा रही थी, मैंने सोचा आपके साथ भी शेयर कर दूँ। और बहुत ही अच्छा लगता है मुझे पर्सनली खाने में और कम टाइम लगता है और बहुत ही ईजी वे में बन जाता है। तो मैं जिस तरीके से बनाती हूँ मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। अगर आपको मेरा ये डिश थोड़ा सा ही पसंद आ जाए तो इसे अधिक से अधिक शेयर करिएगा, लाइक करिएगा और अगर न्यू है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब मैं चलती हूँ, दिखाती हूँ कि मैं मूंग का हलवा कितनी आसानी से और कितना इजी वे में बनाती हूँ। आप भी आइए देखिए।
तो यहाँ पे मैंने मूंग को अच्छे से भिगो लिया था रात में ही और सुबह इसको अच्छे से पेस्ट नुमा बना लिया है। मूंग आप अपने फैमिली के अकॉर्डिंग बढ़ा घटा सकते हैं जितना आपके फैमिली हो। और उसके बाद यहाँ पे मैंने कढ़ाई में दो बड़े स्पून देसी घी लिया हुआ है। ये घर का बना हुआ देसी घी है, तो इसमें भर भर के देसी घी पड़ता है। और यहाँ पे ड्राई फ्रूट वगैरह मैंने ले लिया हुआ है, काजू है, बादाम है। इसके अलावा आप और कुछ भी इसमें इंक्लूड कर सकते हैं। तो इसको अच्छे से पहले देसी घी में हमें फ्राई कर लेना है और फ्राई करते हुए इसको जब तक ये हल्का सा गोल्डन ब्राउन ना हो जाए इसको फ्राई करते रहना है। उसके बाद इसको अलग से निकाल लेना है। कुछ इस तरीके का ये हो जाएगा। इसमें काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है इस तरह से फ्राई करने के बाद। और फिर इसी घी में हमें वो सारा पेस्ट मिक्स कर देना है, अच्छे से इसमें भूनना है। तो ये जितना मैंने मूंग पिसा हुआ था वो मूंग है, तो इसको अच्छे से देसी घी में भूनना है। उसके बाद मैंने एक चम्मच और जो है देसी घी इसमें ऐड किया हुआ है। देसी घी इसमें काफ़ी पड़ता है। और यहाँ पे आप लोग देख ही सकते हैं कि ये पूरा घी सोख लिया है अच्छे से और बहुत अच्छे से इसको भुनना है, मतलब अच्छे से इसका कलर चेंज हो जाए तब तक इसको भुनना है। और यहाँ पे मैंने दो बड़े कप दूध लिया हुआ है। आप चाहे तो उसकी जगह पे आप पानी भी यूज़ कर सकते हैं, बट दूध डालने से थोड़ा सा रिच फ्लेवर आता है। तो यहाँ पे मैंने दूध रखा हुआ है और इसको अच्छे से भून रही हूँ। आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे ये लगने लगा है, ये अच्छे से हो चुका है, भुन गया है हमारा और सौंधी सौंधी सी खुशबू भी आ रही है इसमें से। अब इसमें मैं दूध ऐड कर दे रही हूँ। दूध ऐड करने के बाद इसको 10 मिनट तक इसी तरह पकाना है चलाते हुए। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे चीनी भी ऐड कर दिया हुआ। चीनी मैंने एक कप डाला हुआ है। आप चीनी को बढ़ा घटा सकते हैं, अगर आप ज़्यादा मीठा खाते हैं तो आप और डाल दीजिए इसमें, बट मैं बहुत ज़्यादा मीठा नहीं खाती हूँ तो इसलिए मैंने हल्का सा ही डाला हुआ है। और ये देखिए इसका उबाल कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है, ये उबलने लगा है। और इसको इसी तरह से आपको चलाते रहना है कुछ देर। ऐसे पेस्ट नुमा आप देख रहे हैं ना, बन गया है ये। ये अच्छे से दूध में मिक्स हो चुका है। और इसमें देखिए काफ़ी अच्छे से उबाल आ गया और इसका कलर की मैं क्या बताऊँ, मैंने उस दूध में हल्का सा केसर भी मिक्स करके रखा था, मैं बताना भूल गई थी। और ऊपर से मैंने थोड़ा सा इसमें काजू और ऐड कर दिया, क्योंकि इसमें जितने ड्राई फ्रूट रहते हैं उतने अच्छे लगते हैं। और थोड़े से किशमिश भी मैंने ऐड किया हुआ है। और आप लोग देख ही सकते हैं बहुत अच्छा कलर आया है इसका और देखने में तो इतना अच्छा लग रहा है कि मैं क्या बताऊँ। इसके एक एक दाने अलग हो गए हैं। ये हमारा हलवा बन के एकदम रेडी हो गया है। इस तरीके से आप लोग भी घर पे बनाएं और ज़रूर फीडबैक शेयर करिएगा कैसा आपका बना।
खाना दोस्तों कितना इजी वे में ये बन गया और इतना ज़्यादा यमी था कि मैं क्या बताऊँ, क्योंकि मैंने तो टेस्ट किया हुआ था। तो इस तरीके से आप भी बनाइए, अपने मेहमानों को खुश करिए। और अगर आपको थोड़ा सा भी पसंद आए अब बनाने के बाद तो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। और हाँ, आगे ये वीडियो थोड़ा सा भी आपको यूज़फुल लगा हो, अच्छा लगा हो तो इसे अधिक से अधिक लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर न्यू है तो। अब मैं मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक अंजलि सिंह को दीजिए विदा, बाय बाय।